वेलकम डू प्रेजनेशन आज के टॉपिक में हम टैली में शॉटकट कीज के बारे में पढ़ेंगे अब देखेंगे लेफ्ट रंड साइड पर हमें विंडोस दी गई है मीज की जो जो कीज हम शॉटकट के साथ यूज करेंगे उनकी राइड राइड साइड पर इनकी फंक करेंगे इसका मतलब क्या है कि हम डुब्ली है करेंगे किसी वाउचके का सब्सक्राइफब चॉटके करेंगे तो यहां पर हम डेबुक ओपर ऒंक्रेंगे ऍस्प्लै यहां पर अगर आप period wise देखना चाहते हैं तो F2 क्लिक करेंगे alt के साथ तो आपके पास date डिस्पले हो जाएगी यहां पर date enter करके आप अपने date के according अपने vouchers open कर लेंगे first आपके पास जो command थे वो थी alt plus 2 for example हम hotel bean का जो last हमारा voucher है हम उसे duplicate copy create करना चाहते हैं तो यहां पर हम alt के साथ 2 की press करते हैं तो आप देखेंगे कि इस तरह से आपके पास duplication जो window है voucher की open हो जाएगी हमें कैसे पता चलेगा कि यह duplicate voucher है inventory voucher creation window के साथ लिखा है duplication आप एंटर प्रेस करते जाएंगे और last में हम screen को accept करवाते हैं तो आप देखेंगे कि यहां पर लिखा आ रहा है duplication 5,6 में इस की एक copy हम create कर चुकी हैं चले हम next देखते हैं हमारी जो next command है alt a, alt के साथ अगर हम a प्रेस करेंगे तो हमारे पास क्या होगा हम vouchers को add कर सकते हैं किसी particular voucher के नीचे तो चले हम इसे implement करके देखते हैं हम tally की window में चलते हैं tally window में जाने के बाद suppose हम यहां पर generic fabricator के बाद कोई voucher add करना चाहते हैं तो हम alt a प्रेस करेंगे जैसे हमने alt a प्रेस किया आप देखेंगे accounting voucher creation window ओपन हो जाएगी आप यहां पर एक चीज का ध्यान यहां पर यह sales voucher है अगर आप यहां पर purchase voucher open करना चाहते हैं इसके बाद कोई next voucher create करना चाहते हैं तो आप alt a करेंगे तो आपके बास purchase voucher open हो जाएगा हम escape करते हैं अगर हम यहां पर physical stock के बाद कोई voucher create करना चाहते हैं तो हम alt a करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके बास फिजिकल स्टॉक का ही next voucher open होगा अगर आप कोई voucher change करना चाहते हैं तो इस button बार में से आप अपने voucher को change कर सकते हैं इनमें अपने entry करते जाएंगे और इस voucher को accept करवा लेंगे फिलाला में escape press करते हैं next है हमारे कमांड थी alt c इसकी हम description जानेंगे आप देखेंगे कि यहाँ पर हमारे पास जो next कमांड है वो है alt c इसकी help से हम अपने master को open कर सकते हैं next is alt d अगर हम particular voucher को delete करना चाते हैं तो हम alt d यूज़ करते हैं next है alt e अगर हम अपनी जो particular data है उसे export करना चाते हैं तो हम alt e यूज़ करते हैं next is alt i पहले हम इने read कर लेते हैं इनका practical implementation हम साथ की साथ करते जाएंगे to insert a voucher तो हम alt i प्रेस करते हैं इसी तरह से कुछ और commands भी है alt l, l की help से हम language configuration देख सकते हैं alt k, it is used to select the keyboard configuration then alt o, this is our last shortcut key to upload the report at your website, हम अपनी website पर अपनी report को upload कर सकते हैं तो चलिए हम इनका practical implementation करके देखते हैं, हम Tally की window में जाएंगे next command थी हमारी alt c, इसकी help से हम अपने particular masters में जा सकते थे हम escape करके screen से बाहर आए, suppose हम यहां पर accounting vouchers create कर रहे हैं और हमें कोई भी यहां पर ledger create करना है, suppose हम यहां पर particular ledger है वो create करना चाहते हैं suppose हम यहां पर कुमार के नाम से ledger create करना चाहते हैं, वो हमारे पास create नहीं है तो हम alt के साथ c की press करेंगे, तो आप देखेगे कि आपकी जो master window है ledger creation की वो open हो जाएगी escape करके बाहर आते हैं, अगर हम यहां पर stock group create कर रहे हैं हम inventory vouchers में जाएंगे, then stock item, suppose हमारे पास name of item available नहीं है तो आप alt c करेंगे, तो इस तरह से आप stock item creation means master window में add हो जाएंगे यहां पर अपनी item enter करते जाएंगे और अपनी screen को accept करवाएंगे तो आपकी जो item है जो ledger है वो इस तरह से यहां पर accept हो जाएगा next हमारे command थी alt d, हम यहां पर display में चलते हैं, debug select करेंगे suppose हम particular जो हमारी report है कोई voucher हम उसे delete करना चाहते हैं suppose हमारे पास एक voucher है जो हमने यहां पर duplicate create किया था hot roll channels तो हम इसे enter press करेंगे तो आप देखेंगे कि इस तरह से आपके पास जो आपकी window है वो open हो जाएगी यहां से हम particular voucher को delete करना चाहते है तो हम all के साथ D की press करेंगे all D करते ही आपके पास delete का इस तरह से message box open होगा अगर आप one time enter press कर देंगे तो आपका यह voucher delete हो जाएगा अगर आप इसे as it is जाने देंगे end पर क्लिक करेंगे अपने keyboard से या no पर अपने mouse से क्लिक करेंगे तो आपका यह voucher delete नहीं होगा हम enter press करते हैं तो आप देखेंगे कि इस list में से जो duplication voucher था hotel beam का वो delete हो चुका है तो इस तरह से हम किसी particular report को delete कर सकते हैं next हमारे command थी alt e अगर हम alt e करते हैं तो इससे हमारा जो data है वो export हो जाता है एक्सपोर्टिंग balance sheet की window open हो जाएगी यहां से आप backspace प्रेस करके language select करेंगे इसके बाद आप format चेक करेंगे HTML, JPEG, PDF, XML, Excel इस तरह से काफी format दी गए हैं आपके पास सब बदम यहां से excel करते हैं enter करेंगे export location देंगे इस तरह से आप इसकी settings चेंज करके last में अगर enter press कर देंगे तो आपका जो यह balance sheet है वो export हो जाएगा यहां पर आपने format दिया है excel तो आपकी यह file excel में export हो जाएगी फिलाल हम escape करते हैं अब हम next command के मारे बें जानते हैं next ही हमारे i, i करने के लिए हम क्या करेंगे अपने accounting voucher में जाएंगे alt i करते ही हम पहले यहां से debook select करते हैं यहां से अपने display से select कि है debook then enter अगर हम alt i enter करेंगे तो आप देखेंगे हम particular कोई भी अपना voucher create कर सकते हैं इस तरह से अपने details एंटर करेंगे इस ledger को इस voucher को accept करवा देंगे नेक्स्ट हमारी command थी L, L की help से हम language configuration open कर सकते थे इसके बाद हमारी command थी alt plus k, alt अगर हम k press करते है alt के साथ तो इससे क्या होगा आपके पास language और keyboard configuration हम open कर सकते हैं यहां से आप अपने language select कर सकते हैं Hindi, Canada, Malayalam जो भी आप यहां से language रखना चाते हैं language रख सकते हैं English select किया हमने enter press किया तो आपकी जो language है वो English में set हो जाएगी और जो हमारी last command थी वो थी o alt plus o अपनी report को upload करने के लिए suppose हम यहां से balance sheet open करते हैं हम old के साथ o की press करते हैं तो आप देखेंगे आपके पास uploading balance sheet की जो window है वो open हो जाएगी dexpress press किया हमने upload to web page means http https ftp site जो भी आप यहां से अपनी upload to करना चाहते हैं वो आप select करेंगे URL given करेंगे secure server देंगे username password enter करेंगे format रखेंगे किस format में आप upload करना चाहते हैं Excel, XML, JPG जो भी आप रखना चाहते हैं मीजिस की जो भी आप settings करना चाहते हैं और last में अगर आप यहां पर yes कर देंगे तो आपकी जो particular balance sheet है वो आपकी website पर upload हो जाएगी मीजिया एक तरह का web page बन जाएगा फिलाला में यहां पर इसे escape करते हैं और यहां पर हम gateway of tele window में आ जाएंगे तो इस तरह से आज की topic में हमने अपने tele के कुछ shortcuts के बारे में पढ़ाओ next topic में हम इसी discussion को continue रखेंगे thank you